तो दोस्तों कैसे हैं आप सब स्वागत है आपका हमारे इस वीडियो में दिमाग की बात करें तो इंसान सबसे ज़्यादा सक्तिसाली होते हैं लेकिन अगर ताकत की बात करें तो कई जानवर ऐसे हैं जिनके आगे इंसान भी नहीं टिक सकता है इंसान के अंदर सबसे ज़्य जानवरों से सामना नहीं। तो आज हम आपको दुनिया के सबसे सक्ट इसालियों और खुखार जानवरों से मिलवाने। पिचार एंजल से हर को यडूरता है। आये जानते हैं उनके बारे मिले नहीं। आम तोर पर तो यह जानवर आज देखने को नहीं मिलता है लेकिन इंसान के बेहर नजदिक यह जानवर बहुत ही खतरनाग होता है कई बार इसने इंसान परहमला किया और तब इंसान मिंटों महीं दम तोड़ चुका यह देखने में काफी खतरनागोर अजीब सा लग रहा था यह एक रेंगने वाला जानवर था जो कई सालों पहले हमाई प्रित्वी पर रहता था इसका आकार 8 फीट तक हो सकता था इसकी तोचा काफी मोटी थी जो इसके लिए कवस का काम करती थी इसके मात एक डंग से किसी भी इंसान की एक सिकंड में मौत हो सकती है बाग बहुत गुस्सेल और ताकतवर जानवर होता है और इसकी ताकत का अंदाजा इसी बास से लगाया जा सकता है यह विसाल का हांथे को भी अपना शिकार बना डालता है अगर आप भारत के आंकोडों की बात करें तो हर साल भा थचता हो विसकार लोग बाग के हमले का सिकार बन जाते हैं अ हिद आक सेट और तो वैसे बना ही राज करने के लिए हैं आशल मैं इस इन उसकार जानवर कभी किसी के और गलन शाновने ना जाय आशि दुढ़र सभी करते हैं क्योंकि यह बहुत ही खतानाग और आक्रमक होता है जिसके शिकार से बच पाना मनों नामुनकिन है तो दोस्तों अगर आपको कहीं भी सेर्दिक जाये तो आप तुरंत वहां से भाग लीजिए भाग कर अपनी जान बचाए है हाथिक के विसाल सरीर को देखकर ही आप उसकी ताकत का अंदाजा लगा सकते हैं यूँ तो हाथिक साकाहरी जीव है लेकिन अगर यह अक्रमक हो जाये तो किसे को भी कुचल कर देने की ताकर रखता है जहां एक और इंसान हाथि को उनके वैस कीमती दातों के लिए मार देते हैं वहीं हाथियों द्वारा इंसानों को मार देने के आकने भी कम नहीं है अगर भारत की बात करें तो हर साल दांतों के लिए करीब एक हजार हाथी सिकारियों द्वारा मारे जाते हैं जब कि हर साल दो हजार से ज़्यादा लोगों के हाथी द्वारा मारे जाने की खबर सामने आती है तो दोस्तों ये थे कुछ दुनिया के सबसे खतर्नाक जानौत इनमें से आपको सबसे ज़्यादा खतर्नाक कौन सा जानौत लगा हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आथ उससे बताएं अगर आप हमाज चैनल पर ना है तो हमाज चैनल को सब्सक्राइब कर ले वो बैल आकान भी प्रेस्ट कर दे ताकि हम जब भी ऐसी बड़िया वीडियो अप्लोड करें तो उसकी नोटिव किसन सबसे पहले आप तक पहुंच जाए